अगर आप झूठ बोलकर शादी करने के बारे में सोच रहे हो तो संभल जाइएगा, क्योंकि जिस दिन आपके बारे में पता चलेगा उस दिन गद्दारी भी होगी, सीनाजोरी भी होगी और आने वाले समय में आपका तलाक भी होगा।
जाने वाली सर वो सर इतना इतना सर घोटाला की हुई है। दस दस लाख रुपए सर लेती है पट्टा करने का उनके साथ कोई कोई कार्रवाई नहीं हो रही है सर।
किसी ने खूब कहा कि रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे पे फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए।
जिला कमांडेंट होमगार्ड गाजियाबाद में है सर वो खुद शादीशुदा पहले से ही है सर।
आने वाले समय में जिस दिन गांठ पड़ जाएगी कोई किसी का एक बराबर नहीं, नहीं समझ सकेगा, चाहे वो पत्नी होगी, चाहे वो पति होगा या प्रेमी होगा या तो कोई प्रेमिका होगी। दोस्तों, मैं जिसके बारे में आज बात करने जा रहा हूं वो कोई आम इंसान नहीं है, बल्कि वो बरेली में शुगर मिल में GM पद पर तैनात एक महिला है जिनका नाम है ज्योति मौर्या। और ज्योति मौर्या के बारे में सभी लोग आजकल सोशल मीडिया पे पढ़ रहे हैं और सुन रहे हैं कि ज्योति मौर्या ने ऐसा क्यों किया। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो नमस्कार, मैं हूं सत्यानंद स्वामी और आप देख रहे हैं Satyaa Express. दोस्तों, आजकल बहुत सारी सोशल मीडिया पे उलूल जुलूल खबरें छपती हैं जिसके बारे में सोच करके लोग चौकन्ना सा हो जाते हैं। कभी इस प्रेमी के बारे में छपती है तो कभी उस प्रेमिका के बारे में छपती है, लेकिन जो आजकल खबर चल रही है न किसी प्रेमी न किसी प्रेमिका के बारे में नहीं, बल्कि एक पीसीएस रैंक की अधिकारी महिला के बारे में छप रही है। उनके बारे में सोशल मीडिया पे चर्चा चल रही है कि उनके जो पति alok maurya हैं सफाई कर्मी में कार्यरत हैं और सफाई कर्मी में तैनात कार्यरत होने के बावजूद अपनी पत्नी के ऊपर लगातार आरोप लगा रहे हैं कि ज्योति मौर्या यानी कि पीसीएस रैंक के अधिकारी का किसी मनीष दुबे नाम के कमांडेंट से अफेयर है। अब बहुत दिनों से सोशल मीडिया पे खबरें चल रही हैं जिसका अभी तक निर्णय नहीं हो सका। कभी पति दौड़ा दौड़ा भागा भागा जाता है तो कभी पत्नी को सफाई देनी पड़ती है। दरअसल alok maurya और ज्योति मौर्या की झूठ बोलकर सन 2013 में शादी हुई थी। पत्नी का कहना है कि उन्होंने मुझे ग्राम विकास अधिकारी कह करके मुझसे शादी करी थी। जब मुझे ये पता चला घर आने के बाद कि वो सफाई कर्मी है, तभी से मुझे उनसे नफरत होने लगी। धीरे धीरे मामला तुल पकड़ता गया और आए दिन उनसे झगड़े होते गए, उनसे लड़ाई होती गई और फिर मामला इस तरह से पहुंचा कि हम दोनों तलाक की तरफ पहुंच चुके। ज्योति मौर्या का कहना है कि मेरे पति alok maurya लगातार कई दिनों से मेरे व्हाट्सएप को हैक करके सोशल मीडिया पर वायरल करने की बात कह रहे थे और कह रहे थे कि अगर तुमने मुझे 50 लाख रुपए अगर घर नहीं दिया तो इस व्हाट्सएप को मैं वायरल कर दूंगा। बात नहीं बन पाई तो alok maurya ने जो कहा था अपने पत्नी से किया वैसा ही कि कुछ दिनों पहले उनका व्हाट्सएप चैट यानी कि ज्योति मौर्या का पीसीएस रैंक के जो अधिकारी हैं उनका व्हाट्सएप चैट सोशल मीडिया पे वायरल कर दिया। फिर मामला इस तरह से तुल पकड़ता है कि पूरे चारों तरफ हाहाकार मच जाता है कि एक पीसीएस रैंक की अधिकारी महिला जो अपने पति से दूर होकर के ऐसा क्यों कर दिया। लेकिन कहते हैं कि जब दर्द होता है तो पति सह सकता है न पत्नी सह पाती है। पति रो रो कर कह रहा है कि मैं अपने पत्नी से बहुत प्यार करता हूं, मैं नहीं चाहता हूं कि वो मुझसे दूर जाए, लेकिन पत्नी का कहना है कि अगर वो मुझसे प्यार कर रहे होते तो मुझे इस तरह से न फंसाते। धीरे धीरे मामला हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तक पहुंच गया है। अब देखना बाकी होगा कि जो अपने पत्नी से अधिक प्यार करता था उसने धोखा दिया है या जो पत्नी जो पति के इस तरह से प्यार को ठुकरा दिया ज्योति मौर्या ने, ये उन्होंने गलत किया है। बाकी बात ये साफ-साफ नजर आ रही है कि यहाँ पे झूठ बोलकर शादी करने का मामला ही है, जिससे पत्नी विफर जाती है और कहती है कि मैं आपके साथ नहीं रह सकती क्योंकि आपने झूठ बोला है। आप कह रहे थे कि ग्राम विकास अधिकारी हैं आप, बल्कि आप तो एक सफाई कर्मी हैं। धीरे-धीरे उनका जिस तरह से alok maurya लगातार आरोप लगा रहे हैं कि मेरी पत्नी अपने प्रेमी के साथ मिलकर जान से मारवा देना चाहती है, बल्कि जब ये सब जांच पा-, जांच पड़ताल हुआ तो पुलिस कमांडेंट ने इस मामले को झूठा बताया है। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि एसडीएम महिला ने जो किया है वो सही किया है या गलत है, आपसे बेटर कोई नहीं जान सकता, क्योंकि जिस तरह से सोशल मीडिया पे अनेकों अलग-अलग खबरें चलती हैं इसका राज क्या है। बल्कि वो GM पद पे तैनात थी, alok maurya कहते थे कि मेरी वजह से वो पीसीएस रैंक की अधिकारी बनी है। ज्योति मौर्या का कहना है कि मैंने खुद अपने बदौलत इस पद को हासिल किया है। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।